हाय फ्रेंड, वेलकम, आप सभी का स्वागत है जॉब संबंधित रिलेटेड वैकेंसी में। आप देख रहे हैं education job update YouTube channel को। आइए मैं आप लोग को कुछ बेहतरीन जानकारी देने वाला हूं। सबसे पहले इस जानकारी को आप लोग एक बार देख लीजिए, जो जानकारी आपके पास है। यहाँ पे आप लोग देख लीजिए, जैसे कि आप सभी को बताया गया है यहाँ पे कि आप लोगों के बीच एक काफ़ी बहुत बड़ा वैकेंसी निकल के आ रहा है, जिस वैकेंसी के दौर में आप देख रहे हैं 25 से 78 वैकेंसियां जो आप लोगों के बीच है, 25 से 78 से अधिक शिक्षा सेवकों की होगी बहाली। यानी कहा जाए तो 25 से 78 टोटल आप लोग को टोला शिक्षक की बहाली होने वाली है, टोला शिक्षक की बहाली होनी होने वाली है। और इसका लास्ट डेट कब तक है, क्या प्रोसेस है, सारा जानकारी आपको मिलेगा। तो सबसे पहले यहाँ पे देख लीजिए, अक्षर आंचल योजना, जो अक्षर आंचल योजना होता है उसमें 4 सितंबर तक आवेदन लिए जाएंगे। प्रत्येक टोला में 4 सितंबर तक आवेदन लिए जाएंगे। अगस्त के बाद सितंबर जो आता है, 4 सितंबर तक आवेदन लिए जाएंगे। और 2578 से अधिक शिक्षा सेवकों की होगी बहाली बिहार में। और जैसे कि आप लोगों को मैं बता दूं, ये काफ़ी बहुत बड़ी भर्ती है। सबसे पहले आप लोग यहाँ पे एक बार देख लीजिए, संवाददाता पटना, शिक्षा विभाग अक्षर आंचल योजना के तहत 2578 से अधिक शिक्षा सेवकों की बहाली करने जा रहा है। शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव के के पाठक ने प्रदेश के सभी डीएम को इस संबंध में पत्र लिखा है। मतलब बिहार के सभी जिला के डीएम को पत्र लिखा है और पत्र लिखने के दौरान यह भी कहा है, यह बहाली जिला अधिकारियों की देखरेख में होगी। दरअसल 24 जुलाई को जिलावार रिक्त पदों की सूचना के साथ दरअसल 24 जुलाई को जिलावार रिक्त पदों की सूची के साथ बहाली की पूरी प्रक्रिया से संबंधित एक वर्क कैलेंडर सभी डीएम को भेजा गया है। 19 अगस्त तारीख को विज्ञापन जारी कर 4 सितंबर तक आवेदन लिए जाएंगे। इसका 19 अगस्त को विज्ञापन जारी होगा, 4 सितंबर तक इसका आवेदन लिया जाएगा। वर्क कैलेंडर के अनुसार 31 जुलाई तक आबादी आबादी की प्रखंडवार सूची बनाई जाएगी। 5 अगस्त को महादलित, दलित और अल्पसंख्यक अति पिछड़ा बहुमूल्य टोलों में प्रखंडवार रिक्ति निर्धारण किया जाएगा। 14 अगस्त तक संबंधित वार्ड के निर्वाचित वार्ड सदस्य की अध्यक्षता में चयन समिति का गठन किया जाएगा। 19 अगस्त तक नियोजन के लिए एनआईसी की वेबसाइट तथा प्रखंड के सार्वजनिक स्थानों पर नोटिस चिपका कर जानकारी दी जाएगी। यानी मैं बता दूं, 14 अगस्त को संबंधित वार्ड में निर्वाचित वार्ड सदस्य की अध्यक्षता में चयन समिति का गठन किया जाएगा। 19 अगस्त तक नियोजन के लिए एनआईसी की वेबसाइट पर प्रखंड के सार्वजनिक स्थानों पर नोटिस चिपकाया जाएगा। 4 सितंबर तक आवेदन लिए जाएंगे। 9 सितंबर तक मेधा अंक की गणना की जाएगी। 16 सितंबर तक आपत्ति ली जाएगी। यानी मैं बता दूं, 16 सितंबर तक इसका आपत्ति लिया जाएगा। और ये बेहतरीन जानकारी, बेहतरीन आप लोग को कहा जाए तो वैकेंसी है। इस वैकेंसी संबंधित आप लोग जरूर इस वीडियो को देखें और शेयर करने का प्रयास करें। आगे मैं बहुत कुछ आप लोग को जानकारी देने वाला। बिहार के 38 सभी जिले में बहाली, टोला सेवक की न्यू भर्ती, 2578 से अधिक शिक्षा सेवकों की होगी बहाली। रोटी दिखाना नौकरी छीनना, यह सरकार क्या कर रही है? रोटी दिखाकर बोटी और नौक-, नौकरी दोनों छीनती हैं। अंतिम डेट आप लोग को 4 सितंबर तक है। मैं बता दूं, बिहार सरकार क्यों सो रही है? जो पढ़े लिखे नौजवान जो साथी हैं, जो युवक हैं, वो अभी बेरोजगार हैं। बिहार में कोई रोजगार क्यों नहीं है? इस चीज़ को देखते हुए चैनल को सब्सक्राइब करें, education job update YouTube channel को, और आप लोग मेरे फेसबुक पेज को भी फॉलो कर लें और मेरे वेबसाइट को विजिट कर लें, जिसका लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। मिलता हूं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।